छत्रपति shivaji maharaj बहुजन प्रतिपालक या ब्राह्मण प्रतिपालक, वो इतिहास जो हमेशा बहुजनों से छुपाया गया। जी हाँ साथियों, मैं हूं हितेश और आप देख रहे हैं TheThink. छत्रपति shivaji maharaj की आज जयंती है और इस जयंती जन्म दिवस के अवसर पर आज हम छत्रपति shivaji maharaj के बारे में उस विषय पर बात करेंगे जिस विषय को हमेशा इतिहास ने दबाने की कोशिश किया, जिस विषय को हमेशा से ही ब्राह्मण लेखकों ने इस तरीके से पेश किया जहां पर सिर्फ उन्हें ब्राह्मणों का प्रतिपालक या फिर ब्राह्मणों की सुरक्षा करने वाला राजा, इस बारे में उनकी जो है एक इमेज बनाई गई। छत्रपति shivaji maharaj बहुजनों के वो सबसे बड़े राजा जिसको इतिहास हमेशा याद रखेगा, चाहे इस दुनिया में ऐसे कितने ही बड़े राजा क्यों ना हुए हो। छत्रपति shivaji maharaj के जैसे राजा होना इस जन्म में तो क्या आने वाले सौ जन्म में भी यह बात संभव नहीं हो सकती। हमेशा से ही छत्रपति shivaji maharaj को लेकर के ऐसे कई मिथक है जिस मिथकों के लिए छत्रपति shivaji maharaj को सिर्फ बदनाम किया जाता है। बहुत बड़ी बात कह रहा हूं साथियों, बदनाम इसलिए किया जाता है क्योंकि छत्रपति shivaji maharaj की स्वराज की जो संकल्पना थी, छत्रपति shivaji maharaj की स्वराज की संकल्पना ऐसी थी, वो चाहे तो अपने राज को शिवराज भी रख सकते थे, अपने राज्य का नाम वो शिवराज भी रख सकते थे, लेकिन स्वराज की बात को उन्होंने कही। स्वराज की बात इसीलिए कही क्योंकि स्व, स्व का मतलब होता है खुद का अपना, खुद का अपना राज्य, जहां पर छत्रपति shivaji maharaj के साथ में इस स्वराज को बनाने के लिए अठारह जो पगड़ जातियां जो बोलते हैं, अठारह समुदाय के लोग थे और इसके साथ में बारह बारह बलूतेदार और तमाम जितने भी बहुजन लोग थे, उन बहुजनों के ताकत को एकजुट करते हुए, जैसे हाथों की पांचों उंगलियां जब आती तो मुट्ठी बन जाती है और मुट्ठी की ताकत जब सामने में आती तो दुश्मन इससे डर जाता है। तो इस तरीके से छत्रपति shivaji maharaj ने छोटे-छोटे लोगों को जोड़ करके, चाहे फिर वो बहुजन समाज के सभी जाति के लोग थे, अठारह पगड़ जाति मतलब जितने भी आज शूद्र वर्ण में लोग जितने भी आते हैं, उन तमाम लोगों को एकजुट करके उनको जो है शिक्षित करके, प्रशिक्षित करके, युद्ध कौशल्य उनको सिखा करके छत्रपति shivaji maharaj ने जिस तरीके से स्वराज की संकल्पना रखी, उस स्वराज की संकल्पना को आज इस देश में कहीं ना कहीं हिंदवी राजा के नाम से जाना जाता है, सिर्फ हिंदुओं के राजा के नाम से जाना जाता है और वास्तविकता में उनके कार्यों को जो है समाज से दूर रखा गया है। सबसे पहले तो सबसे पहले सबसे पहले बात करेंगे कि छत्रपति shivaji maharaj समतामूलक राजा थे। हमेशा से ही उन्होंने इस देश में समानतावादी दृष्टिकोण रखा। आपको याद होगा, इतिहास के पन्ने गवाही भी देते हैं कि छत्रपति shivaji maharaj का स्टेटमेंट है कि मेरे राज्य में किसानों की फसल को अगर किसी का हाथ लग गया तो उसके हाथ काट दिए जाएंगे।
मेरे राज्य में किसी भी बहुजन समाज की महिला के ऊपर अगर किसी ने भी गलत निगाहों से देखा तो उनकी आंखें निकाल कर रख दी जाएगी। इस तरीके से जो एक कैरेक्टर बना, बनाया था छत्रपति shivaji maharaj ने, वो एक आदर्श राजा थे बहुजनों के लिए। लेकिन इस बात को कहीं ना कहीं ब्राह्मणवादी विचारधारा स्वीकार नहीं कर पाई है और इसीलिए उनको हमेशा से ब्राह्मणों के प्रतिपालक और मुसलमानों के विरोधी दिखाने के लिए कई ब्राह्मण लेखकों ने उनके खिलाफ में किताबें लिखी हुई है। हमेशा हिंदवी स्वराज की जो उन्होंने बात की है, कभी भी आप अगर इतिहास को पढ़ोगे तो उन्होंने Maratha samrajya की बात की है, उन्होंने स्वराज की बात की है। कभी भी हिंदुओं के राजा के नाम से छत्रपति shivaji maharaj का जो वर्णन ये लोग करते हैं वो वर्णन बिल्कुल गलत है, क्योंकि छत्रपति shivaji maharaj ने जब जब इस देश के बहुजनों के लिए जब राज्य बनाया तो उस राज्य में आपको याद होगा कि जितने भी बड़ी-बड़ी पोस्ट थी, मतलब कि जितने भी बड़े-बड़े स्वराज में जितने भी लोग काम करते थे, वहां पर हमेशा से ही बहुजन समाज के लोग, शूद्र वर्ण के लोग, शूद्र ही बोलेंगे क्योंकि इन तमाम शूद्रों को जोड़ करके एक रूप बना करके उस माला को पिरोने का काम छत्रपति shivaji maharaj ने कहा था। जितने भी किले थे उन किलों के प्रमुख जो सूबेदार थे वो मुस्लिम समाज के थे। shivaji maharaj के अंग रक्षक खुद मुस्लिम समुदाय के थे। shivaji maharaj की जो लोग तलवार बनाने का काम करते थे, जो शस्त्र बनाने का काम करते थे, वो खुद बहुतांश लोग मुस्लिम समुदाय के थे। खुद वकील जो काजी हैदर नाम से जाने जाते थे वो खुद मुस्लिम समुदाय के थे। तो समझ सकते हैं कि shivaji maharaj की जो लड़ाई थी वो किसी धर्म व्यक्ति के विशेष में नहीं थी। shivaji maharaj की लड़ाई समता के साथ में थी। समानतावादी दृष्टिकोण चाहते थे। वो चाहते थे कि मेरे राज्य में, मेरे स्वराज में हर समुदाय और हर जाति धर्म के लोग यहाँ पर अच्छे से रहे। इसलिए उन्होंने अपने राज्य में अगर हिंदुओं की आस्था की अगर बात आती है तो अपने किले के एक बाजू में उन्होंने मंदिर भी बनाई और मुस्लिम समुदाय के अगर लोग उनके राज्य में है तो उनके लिए उन्होंने मस्जिद भी बनवाई। इस तरीके का अप्रोच, इस तरीके का दृष्टिकोण छत्रपति shivaji maharaj का था, लेकिन इस दृष्टिकोण को कोई बताएगा नहीं। आपको इतिहास की घटना याद होगी कि जिस तरीके से afjal khan के साथ में दक्खन में उनकी लड़ाई होती है और इस लड़ाई के दौरान जो है जब afjal khan मारा जाता है तो afjal khan का वकील krishnabhaskarkulkarni यह छत्रपति shivaji maharaj के ऊपर हमला कर देता है। लेकिन छत्रपति shivaji maharaj उसको आगा देते हैं और बोलते हैं स्वराज से आप गद्दारी अगर करोगे तो आपको अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा। लेकिन इस बात को जानते हुए भी वो छत्रपति shivaji maharaj के ऊपर पुनः हमला करते हैं, लेकिन फिर shivaji maharaj उनको जो सजा देते हैं वो उनको जान से मार देते हैं। इसीलिए मारते हैं क्योंकि छत्रपति shivaji maharaj का कहना था कि जो मेरे स्वराज के साथ में गद्दारी करेगा, चाहे फिर वो किसी भी जाति या फिर किसी भी धर्म का हो, हम उसे नहीं छोड़ेंगे, उसे दंडित करेंगे। बड़ी फैक्ट है कि उन्होंने कभी भी मुसलमानों का विरोध नहीं किया। उन्होंने विरोध किया जो स्वराज के खिलाफ था। उन्होंने विरोध किया इन तमाम व्यवस्था का जिन्होंने सिर्फ अभी तक के शूद्रों को राजा बनने से रोका। इसका दूसरा सबसे बड़ा इतिहास की एक घटना आपको याद होगी, या फिर मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं कि जब 6 जून को छत्रपति shivaji maharaj 6 जून 1674 को उनका जब राज्याभिषेक होता है, उस राज्याभिषेक के दौरान छत्रपति shivaji maharaj के राज्याभिषेक के लिए महाराष्ट्र का कोई भी ब्राह्मण आगे नहीं आता और इसीलिए काशी से, आज की वाराणसी काशी से गागाभट्ट नाम के ब्राह्मण को बुलाया जाता है और वो पैर के अंगूठे से छत्रपति shivaji maharaj का राज्याभिषेक कर सकते हैं। मतलब समझ रहे हैं आप कि इस देश में शूद्रों को राजा बनने का अधिकार नहीं है, ये मनुस्मृति के अनुसार उनके साथ में व्यवहार होता है। और उन्होंने जिस तरीके से अपना राज्याभिषेक करवा के लिया तो बहुत सारा धन संपत्ति उस व्यक्ति को, ब्राह्मण व्यक्ति को दिया और उसके बाद में लालच के चलते हुए उसने छत्रपति shivaji maharaj का राज्याभिषेक किया। तो फिर आप सोचिए और आप समझिए कि छत्रपति shivaji maharaj ब्राह्मण प्रतिपालक कैसे हुए। छत्रपति shivaji maharaj तो बहुजन प्रतिपालक थे। उनके समुदाय में अगर छत्रपति shivaji maharaj ने जिस तरीके से स्वराज की जो निर्मित की, स्वराज के लिए जो उन्होंने काम किया, आपको कहीं भी ऐसी घटना मिलती है कि छत्रपति shivaji maharaj के समय में किसी जाति, किसी किसी छोटी जाति के या फिर किसी निम्न जाति के व्यक्ति के साथ में अन्याय अत्याचार हुआ होगा? छत्रपति shivaji maharaj खुद इतने बड़े संस्कृत के पंडित थे, मराठी उनको इतनी जबरदस्त आती थी, इसके साथ ही वो उन सभी ब्राह्मण रीति रिवाजों को उन्होंने तोड़ दिया था। जिस समय समुद्र को पार करना एक पाप माना जाता था, उस समय इस देश में नेवी की जो नींव बोलते हैं, नेवी की नींव रखी छत्रपति shivaji maharaj ने। अपने आरमार बनाए, अपने जहाज बनाया और विदेशियों से व्यापार किस तरीके से किया जाता है, एक व्यापारी दृष्टिकोण उनके दिमाग में था। एक बड़ा मैनेजमेंट लेकर के उन्होंने शुरुआत की थी। गोरिल्ला वॉर आपने सुना होगा, जिस तरीके से अगर अपने पास में संख्या शत्रु से अधिक नहीं है, कम है, तो किस तरीके से स्ट्रैटेजिकल तरीके से उनको हराया जाता है, ये भी एक प्लानिंग उनके पास में थी। वो एक बड़े सामंत राजा के लड़के थे, लेकिन उनको कहीं ना कहीं ये गुलामी महसूस हो रही थी कि मेरे पिताजी कहीं ना कहीं इनके गुलाम है, और इसलिए वो खुद का राज्य, मतलब कि स्वराज्य, जहां पर सभी धर्मों और जाति के लोग हमेशा से ही साथ में मिलकर रहेंगे, जहां पर किसी तरीके का भेदभाव नहीं होगा। महात्मा बुद्ध जिस तरीके से कहते हैं कि मैं मैं ऐसा राज्य चाहता हूं जहां पर समता, स्वतंत्रता, न्याय और बंधुता हो। अपने गुरु संत tukaram maharaj की ही आ, संत tukaram maharaj ने जो उनको ज्ञान दिया था, संत tukaram maharaj खुद बुद्ध को अपना गुरु मानते थे और छत्रपति shivaji maharaj खुद संत tukaram maharaj को गुरु मानते थे। तो इसलिए समता, स्वतंत्रता, न्याय और बंधुता की विचारधारा के ऊपर उनका जो स्वराज्य था वो स्थित था। आपने इतिहास में कहीं भी देखा होगा, उन्होंने कभी भी किसी भी किले को अपना खुद का नाम नहीं दिया, कभी भी किसी गांव को या फिर किसी गढ़ को अपना नाम उन्होंने नहीं दिया, यहां तक कि उन्होंने अपने माताजी का भी नाम नहीं दिया। सभी किलों को उन्होंने अपने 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 जितने भी वफादार साथी हैं उनके नाम पर रखा और तमाम जो स्वराज से मिलते हुए जिले हैं उनका भी नाम जो है स्वराज की ही धुरा पर रखा। तो आप समझ सकते हैं कि इस देश में ब्राह्मणिकल विचारधारा किस तरीके से छत्रपति shivaji maharaj को सिर्फ हिंदुओं का राजा, हिंदवी स्वराज के राजा के नाम से ही जानी जाती है। लेकिन छत्रपति shivaji maharaj कभी सिर्फ हिंदुओं के राजा नहीं थे, वो इस देश में तमाम बहुजनों के राजा थे। पचासी प्रतिशत जो इस देश में काम कर रहे हैं उन तमाम लोगों के आदर्श छत्रपति shivaji maharaj थे, है और हमेशा से ही रहेंगे। इस बात को हमेशा से ही बदनाम किया जाता है। छत्रपति shivaji maharaj के जो दूसरे पुत्र थे संभाजी महाराज, बत्तीस साल की उम्र में जिन्होंने अपने प्राणों की बाजी इस स्वराज के लिए लगा दी, उनको भी ब्राह्मणों के विचारधाराओं के लेखकों ने गालियां दी। उनको उनको इस तरीके से प्रेजेंट किया गया कि जिसका, जिस राजा का कैरेक्टर खराब होता है वो अपने राजपाट को खो देता है। इस तरीके से उन्होंने किताबों में लिखा है। इतिहास पढ़ लीजिए और वहां पर आपको पता चलेगा कि छत्रपति shivaji maharaj शूद्र वर्ण के है, इसीलिए उनको किस तरीके से बदनाम किया जाता है। महाप्रतापी सम्राट अशोक के बाद में अगर इस भारत में किसी राजा को जाना जाता है और जाना जाएगा तो वो छत्रपति shivaji maharaj है, जिन्होंने इस देश में Maratha samrajya की नींव रखी और तमाम इस देश के लगभग लगभग 80 से 90 प्रतिशत भाग पर छत्रपति shivaji maharaj ने जो है स्वराज को फैलाया और स्वराज के हिसाब से ही काम किया। लेकिन जब इस देश में स्वराज को खत्म किया गया ब्राह्मणों के द्वारा और जब इस देश में पेशवाई आई तो इस देश में शूद्रों के ऊपर अन्याय अत्याचार बढ़ गए, अतिशूद्रों के गले में मड़का और कमर में झाड़ू आ गया। आप सोच सकते हैं, मतलब पेशवाई के पहले छत्रपति shivaji maharaj के काल में बहुजनों की स्थिति क्या थी। बहुजन गरीब भी थे लेकिन अच्छे से रहते थे। बहुजन उस स्थिति में नहीं थे कि उनके पास में बहुत ज़्यादा पैसा हो, लेकिन छत्रपति shivaji maharaj के स्वराज से जो ईमानदारी थी और छत्रपति shivaji maharaj के दिल में अपने जनता के लिए, अपनी प्रजा के लिए जो आत्मीयता भरी हुई थी, जो सहानुभूति भरी हुई थी, वो शायद ही किसी राजा में होगी। shivaji maharaj ने कभी किसी लड़ाई में किसी व्यक्ति को जानबूझकर पीड़ा नहीं पहुंचाई। आपको याद होगा कि छत्रपति shivaji maharaj के साथ में afjal khan की जब लड़ाई होती है और afjal khan जब मारा जाता है तो उसके पार्थिव शरीर को भी बाइज्जत दफन करने का इतिहास जो है छत्रपति shivaji maharaj के कालखंड में मिलता है। उन्होंने कहा है कि मेरी लड़ाई सिर्फ इस विचारधारा से थी, उस व्यक्ति से नहीं थी। व्यक्ति मर गया, मेरी लड़ाई खत्म हो गई और उनके पार्थिव शरीर को बाइज्जत, उनको इज्जत मिले और उनको बाइज्जत दफनाया जाए, ये एक राजा की सोच थी। सोचिए, बहुजनों के कल्याण के लिए जिन्होंने इस देश में स्वराज की संकल्पना रखी, माता जिजाऊ जिन्होंने स्वराज की नींव रखने के लिए छत्रपति shivaji maharaj और संभाजी महाराज को तैयार किया, और इस देश में बहुजनों के वास्तविकता में जिस तरीके से स्वराज, बाबा साहब अंबेडकर भी बोलते हैं कि मुझे छत्रपति shivaji maharaj की स्वराज की कल्पना थी और इसलिए मैं संविधान लिखने के लिए जो है मुझे बहुत ही तकलीफें नहीं उठानी पड़ी। तो समता, स्वतंत्रता, न्याय, बंधुता को दिखाने वाले छत्रपति shivaji maharaj थे और वो हमेशा से ही बहुजन प्रतिपालक थे। गो ब्राह्मण प्रतिपालक इनको जो बोला गया है ये हमेशा से ही झूठ है। ये सिर्फ हमारे लोग ही इनको बताएंगे, क्योंकि ये नहीं चाहते कि छत्रपति shivaji maharaj का नेतृत्व को ये स्वीकार करेंगे। और छत्रपति shivaji maharaj किसी जाति विशेष के नहीं थे, किसी पर्टिकुलर समुदाय के नहीं थे, वो पूरे देश के राजा थे, वो बहुजनों के राजा थे। उनके इतिहास को हमेशा से ही याद रखा जाएगा, उनका इतिहास हमेशा से ही बहुजनों के लिए एक प्रेरणादायी संघर्ष के रूप में जाना जाएगा। जिस जिस तरीके से छत्रपति shivaji maharaj ने एक स्वराज की नींव रखी और स्वराज की नींव को इस देश में सबसे बड़े राजा के नाम पर उन्होंने शुरुआत की और कुल 50 सालों में इस देश की व्यवस्था को हिला कर रख दिया। हम मुगल व्यवस्था की बात नहीं कर रहे, ब्राह्मण व्यवस्था की बात कर रहे हैं, जहां पर ब्राह्मणों का अष्ट प्रधान मंत्रिमंडल हुआ करता था। उस मंत्रिमंडल में तमाम बहुजनों को छत्रपति shivaji maharaj ने लिया, मतलब कि ब्राह्मणों के साथ में भी बहुजनों को एक ही स्तर पर बिठा दिया। तो ये जो सोच थी छत्रपति shivaji maharaj की, मतलब कि वो समतामूलक समाज का निर्माण करना चाहते थे, समानतावादी दृष्टिकोण वो रखना चाहते थे। उनके स्वराज में किसी भी व्यक्ति के साथ में कभी जातिगत भेदभाव नहीं हुआ, कभी ऊंच नीच की बात नहीं हुई, और इसीलिए हमेशा से उनको बहुजन प्रतिपालक बोला गया है। ऐसे बहुजनों के महाप्रतापी राजा के लिए आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहे TheThink के साथ में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।